हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है यश और आप देख रहे हैं आपका फेवरेट यूट्यूब चैनल Facts kii duniya. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि Elon musk की Spacex कंपनी ने इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी कि ISRO का वर्ल्ड रिकॉर्ड कैसे तोड़ दिया है। वैसे हम सब जानते हैं कि रिकॉर्ड बनते हैं टूटने के लिए, और हम जानेंगे कि क्या ISRO इस वर्ल्ड रिकॉर्ड को फिर से हासिल कर सकता है कि नहीं। तो ये सब जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो दोस्तों, दुनिया के well known richest person Elon Musk की कंपनी SpaceX ने स्पेस की दुनिया में एक नया रिकॉर्ड बनाया है। Spacex ने स्पेस में यानी कि अंतरिक्ष में एक साथ सबसे ज्यादा एक सौ तैंतालीस सैटेलाइट्स को भेजने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। इन सैटेलाइट्स को falcon nine rocket से भेजा गया था। अमेरिका के फ्लोरिडा से falcon nine rocket से ये सभी सैटेलाइट्स भेजे गए थे। कंपनी के मिशन का नाम ट्रांसपोर्टर वन था। इन एक सौ तैंतालीस सैटेलाइट्स में Spacex के खुद के स्टारलिंक satellite, planet के इमेजिंग सैटेलाइट से लेकर अमेरिका और जर्मनी के अड़तालीस अर्थ इमेजिंग सैटेलाइट्स, सत्रह कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स और तीस स्मॉल सैटेलाइट्स भी शामिल थे। वही SpaceX का पिछला रिकॉर्ड चौंसठ सैटेलाइट्स का था। तो दोस्तों, इससे पहले ये वर्ल्ड रिकॉर्ड ISRO यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के पास था। ISRO ने एक साथ एक सौ चार सैटेलाइट्स को लॉन्च किया था, जो कि पीएसएलवी रॉकेट से किया गया था। ISRO ने श्रीहरिकोटा स्पेस सेंटर से पंद्रह फरवरी दो हज़ार सत्रह में ये मिशन लॉन्च किया था और इन एक सौ चार सैटेलाइट्स में ज्यादातर सैटेलाइट्स अमेरिका यानी कि छियानवे सैटेलाइट्स अमेरिका के ही थे और इंडिया के सिर्फ तीन सैटेलाइट्स थे और बाकी सैटेलाइट्स नीदरलैंड, स्विट्जरलैंड, इजराइल, कजाकिस्तान और यू ए ई के थे। तो दोस्तों, अगले पॉइंट पर आते हैं। सो फ्रेंड्स, क्या ISRO SpaceX का रिकॉर्ड तोड़ सकता है? इससे पहले हमें ये जानना होगा कि SpaceX कंपनी का जो ट्रांसपोर्टर वन मिशन था उसका टोटल पेलोड मास करीब फाइव टन यानी कि पाँच हज़ार किलोग्राम का था और इनमें से ज्यादातर सैटेलाइट्स बहुत ही छोटे छोटे स्मॉल स्मॉल सैटेलाइट्स थे, जिसकी वजह से इतना पेलोड यानी कि वेट बन गया था। और वही ISRO का P S L V C thirty seven का जो मिशन था उसका टोटल पेलोड मास करीब वन पॉइंट थ्री टन यानी कि करीब एक हज़ार तीन सौ अड़सठ किलोग्राम था। ISRO के इस मिशन में ज्यादातर सैटेलाइट दूसरे देशों के थे और इस मिशन में ISRO का मेन satellite इंडिया का ही सैटेलाइट था, जो कि कार्टोसेट टू सीरीज सैटेलाइट था, जो कि अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट था और उसका वेट सात सौ चौदह किलोग्राम था और ऑलमोस्ट आधे से ज्यादा वेट जो है वो कार्टोसेट टू सीरीज सैटेलाइट का ही था और बाकी एक सौ तीन सैटेलाइट जो थे वो छोटे छोटे स्मॉल स्मॉल सैटेलाइट्स थे। तो आप समझ गए होंगे कि ISRO इस रिकॉर्ड को तोड़ भी सकता है अगर ISRO ने फुल्ली कमर्शियल स्मॉल सैटेलाइट्स को लॉन्च करे, यानी कि कार्टोसेट टू सीरीज सैटेलाइट जैसे भारी भरकम सैटेलाइट के बजाय और fifty to sixty small small छोटे छोटे सैटेलाइट्स ऐड करे तो ये SpaceX का रिकॉर्ड ISRO श्योरली तोड़ सकता है। तो दोस्तों, अगर ISRO को ये वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ना है तो कुछ अपॉर्चुनिटीज ISRO को मिल जाए, यानी कि कोई कस्टमर्स, कॉन्ट्रैक्ट्स ISRO को मिल जाए स्मॉल सैटेलाइट को लॉन्च करने के, तो ये वर्ल्ड रिकॉर्ड टूट सकता है। पर ISRO की जो फर्स्ट प्रायोरिटी जो होती है वो नेशनल रिक्वायरमेंट्स की होती है, यानी कि पहले इंडिया के स्पेस मिशन को प्रेफर किया जाता है और सपोज पीएसएलवी में थोड़ा स्पेस यानी कि पेलोड बढ़ जाता है तो उसमें स्मॉल सैटेलाइट्स को ऐड किया जाता है। कंक्लूजन में आते हैं, तो क्या ISRO इस वर्ल्ड रिकॉर्ड को तोड़ सकता है? जी हाँ, चाहिए तो ISRO ये वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ सकता है।
है। अगर वैसे कस्टमर्स मिले जो एक सौ पचास के अराउंड स्मॉल satellite लॉन्च करना चाहते हो और जिनका पेलोड पी एस एल वी के पेलोड के साथ टोटली मैच करता हो, तो ये हो सकता है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना और अपनों का ख्याल रखें।